Hello champions, welcome to Fantasy CricBall. World Cup 2023 में खेला जाने वाला 44वां ओडीआई मुकाबला जो कि खेला जाने वाला है इंग्लैंड वर्सेस pakistan के बीच में। ये तगड़ा मैच 11 नवंबर को 2 बजे दोपहर में ईडन गार्डन के स्टेडियम कोलकाता में शेड्यूल्ड है। तो कैसी होगी पिच, किसको फेवर करने वाली और इस मैच में आपके फैंटेसी में कौन दिलाने वाला है सबसे ज्यादा पॉइंट? बैक टू बैक आग लगा रही CRICBALL फैमिली की टीम ने पूरे Telegram पे तहलका मचा दिया गया। लास्ट मैच की आप हमारी टीम उठा के देख लो, कल की टीम पूरे Telegram पे जिससे मिलाना है मिला लेना, हमसे ज्यादा पॉइंट किसी का नहीं था, अगर होगा तो लाके दिखाना जरूर गाइस। तो ये होता है और ये चीजें आती है आपके विश्वास और भरोसे से। आपने जो विश्वास दिखाया है, इतना सपोर्ट और प्यार किया है, तो ऐसा ही साथ विश्वास प्यार सपोर्ट बनाए रखिएगा। Thank you so much guys. Diwali का दिन चल रहा है तो हंसी खुशी बात करेंगे और यहाँ पर बहुत सारी विनिंग करनी है क्योंकि ये दिवाली होने वाली है खास Fantasy CricBall के साथ। तो गाइज यहाँ पर इस वीडियो में हम आपको सब कुछ कवर करके देंगे कि इस मैच की ग्रैंड लीग टीम क्या होगी, वेन्यू स्टैट, रीसेंट परफॉर्मेंस सारी खिलाड़ियों की, बॉलिंग ऑर्डर क्या करने होने वाली है, कौन कितने ओवर डालने वाला है, head to head record, grand league pick और ट्रम्प कार्ड प्लेयर, मतलब कि इस मैच का गेम चेंजिंग प्लेयर कौन होने वाला है। इसके साथ ही साथ इस मैच में ज्यादातर किस खिलाड़ी के चलने के चांस है और कौन सा खिलाड़ी फ्लॉप होने वाला है। जो रूट, जॉनी बेयरस्टो और जोस बटलर में से कौन सा जे होगा इस मैच में फ्लॉप। और इसके अलावा अगर हम बात करें बाबर आजम, रिजवान, फखर जमान में इस मैच में क्या फिर सेंचुरी लगने वाली है। साथ ही बात करें गाइस यहाँ पर डेविड विली, क्रिस वोक्स, आदिल रशीद तो सामने वाली टीम में होने वाले हैं, हरीस राउफ, शाहीन शाह अफरीदी, हसन अली। तो ये सारी ताबड़तोड़ बातों के अंदर सबसे आपको बताऊंगी मैं कि कौन कौन से प्लेयर इस मैच में आपको अपनी टीम में रखने हैं और ग्रैंड लीग टीम कैसे क्रिएट करनी है। यहाँ पर टॉस जीतने के बाद, क्योंकि गाइस देखो पिच के बारे में आगे बताऊंगी, बैटिंग पिच है हालांकि, तो गाइस वहां पर अगर टॉस जीतती है pakistan, पहले बैटिंग करती है तो किस किस खिलाड़ियों को pakistan के रखना है, और अगर पहले बॉलिंग करती है तो हम फिर वहां पर बहुत ज्यादा बैटर्स के साथ नहीं जा सकते। तो ये सारी बातें हम डिटेल में करेंगे, लेकिन आप सबको पता है कि मेरी फाइनल टीम Telegram पे आती है बैक टू बैक, जो इतने सारे पैसे कमाए आप लोगों ने। तो गाइस जो लोग भी अभी नहीं ज्वाइन किया, अभी मौका है, अभी भी दो चार मैच बचे और बिग बैश लीग भी आने वाली है, बहुत सारे पैसे बनाने हैं तो जुड़ जाओ मेरे Telegram पे, मेरे फैमिली का हिस्सा बन जाओ। आपको शिद्दत से दिल से जो काम किया जा रहा है वो आप तक पहुंचेगा जरूर गाइस। लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पिन है, तो फटाफट जाके ज्वाइन हो जाना है। और गाइस आप सबको पता है वर्ल्ड कप की हर मैच आपको गिव अवे स्पेशल है, फर्स्ट लाइक फर्स्ट कॉमेंट के साथ दो इजी क्वेश्चन का आंसर करना है और गिव अवे जीत लेना है। सिर्फ दो कंडीशन होगी, वीडियो पूरी देखनी है और Telegram का मेंबर होना जरूरी है, जिसमें आपका ही फायदा है। तो यहाँ नीचे देखो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, सब्सक्राइब करो पहले चैनल को, उसके बाद मोर का ऑप्शन दिखेगा, उसके जस्ट ऊपर मोर पे जैसे क्लिक करोगे फोन में ओपन होगा ये पेज, यहाँ पर दिखेगी Telegram की लिंक, लिंक पे क्लिक करते ही फोन में ओपन हो जाएगा Telegram चैनल, यहाँ से कर लेना है ज्वाइन।
95,000 से ज्यादा लोगों ने इतना जल्दी भरोसा दिखाया CRICBALL पे, तो आप भी भरोसा दिखा सकते हो गाइज यहाँ पर। इसके अलावा आप सर्च भी कर सकते हो Fantasy CricBall ऑफिशियल, लेकिन आपको मैं कोशिश करती हूँ कि आप लिंक से ज्वाइन करो और इसीलिए आपकी सहूलियत के लिए मैंने लिंक कमेंट बॉक्स में भी दे दी है ताकि आप अच्छे अच्छे कमेंट करने जाओ और वहां पर आपको लिंक मिले और आप ज्वाइन हो जाओ। चलो वेन्यू की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले बात करेंगे कि ये मैच खेलना कहाँ है। तो गाइज ये मैच आपको खेलना है स्पोर्ट्स बाजी पे, क्योंकि ये बैक टू बैक अगर हम बताएं CRICBALL की टीम ने तो आग लगाया ही है, लेकिन इस वर्ल्ड कप में स्पोर्ट्स बाजी ने नेक्स्ट लेवल का आग लगा दिया है, क्योंकि गाइस यहाँ पर आपको मेगा जीएल फ्री खेलने का मौका मिला है। किसी भी एप्लीकेशन में आपको फ्री कॉन्टेस्ट मिल जाएगा, लेकिन मेगा जीएल फ्री खेलने के लिए कोई नहीं देने वाला है, क्योंकि सबको पता है कि आप वहां कोई भी अमाउंट जीत सकते हो, वो भी फ्री में। तो ट्राई करो यार, डाउनलोड करो, किस चीज का वेट कर रहे हो, आखिरी मौका है, अभी कुछ दो तीन मैच बचे हैं, तो यहाँ पर देख लो आप one last ride league match का, यहाँ पर ये एक और मैच है वैसे इंडिया नीदरलैंड वाला, तो ये भी एक आखिरी मैच, ये आखिरी मैच pakistan के लिए हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर सबको पता है कि चौथे नंबर की रैंक जो है, चौथा प्ले सेमीफाइनल का न्यूजीलैंड ऑलमोस्ट पा चुकी है। pakistan के लिए ये आखिरी मौका है, डू और डाई मैच होने वाला है। अगर आप इसको जीतते हो, जीतना ही नहीं है, बहुत बड़े डिफरेंस से जीतना है, बहुत बड़ी जीत चाहिए। और अगर हम बात करें both team have lack of confidence, lack of consistency पूरे सीरीज में देखने को मिली है, ठीक है। तो गाइस डाउनलोड करो, यहाँ पर सौ रुपए पांच सौ रुपए का डिपॉजिट करो, एसबी मेगा कोड यूज करना है, बाकी जिससे आप मेगा जीएल फ्री खेल सकते हो। वहां पर अगर आप डाउनलोड करने के बाद आपको इनवाइट कोड में लिखना है CRICBALL, ताकि मुझे पता चल सके कि आप मेरे फैमिली से मेरे साथ खेलते हो, ताकि आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन। तो गाइस चलो आगे बात कर लेते हैं मैच वेन्यू की। तो जैसा मैंने आपको बताया बैटिंग पिच है, पेसर को मदद मिलेगी। आप देखो 33 मैच खेले जा चुके हैं, 20 बार फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं, एवरेज स्कोर 250 से प्लस का है, हाईएस्ट स्कोर इंडिया ने बनाया 404 पे 5 विकेट है, लोएस्ट स्कोर साउथ अफ्रीका ने बनाया 83 रन बना के पूरी टीम पवेलियन लौट गई थी। स्कोरिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो 33 में से आप देखो गाइस ना यहाँ पर बड़े मैच है, 200 से ऊपर वाले मैच देखो मैक्सिमम ज्यादा खेले जा रहे हैं। पेस वर्सेस स्पिन में मैंने पहले ही बताया कि पेसर को ज्यादा मदद है एज कंपेयर टू स्पिनर। आगे बात करेंगे जो लास्ट कुछ मैच इस पिच पे खेले गए थे, जो आखिरी मैच खेला गया था इंडिया साउथ अफ्रीका का खेला गया था, मतलब इंडिया ने साउथ अफ्रीका को ऐसे हराया था जैसा लग रहा था कि वो नीदरलैंड के साथ खेल रही है, वो टॉप की टीम, टॉप टू, टॉप सेकेंड कहीं नजर नहीं आई। तो गाइस ये देखो यहाँ पर अगर हम बात करें टोटल 15 विकेटें गिरी थी, जिसमें से 6 विकेट पेसर को मिली थी और 9 विकेट मिली थी आपके स्पिनर को। लेकिन आप इस कहानी पे पिच को जज मत करना, क्योंकि ये चीजें बहुत डिपेंड करती है टीम पे भी। साउथ अफ्रीका की टीम हमेशा मैं बोलती हूँ स्पिन के खिलाफ फंसती है। इसके अलावा इंडिया में कुछ क्वालिटी स्पिनर्स भी हैं, तो इंडिया की बात अलग ही है यार यहाँ पर। लेकिन इस टीम में हम आपको बताएंगे कि आपको किसके साथ, यहाँ पर आपके पेसर ही बाजी मारेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखो बांग्लादेश pakistan वाले मैच में देखो 13 विकेट गिरी थी, जिसमें से 8 विकेट निकाली आपके पेसर ने और मात्र 5 विकेट निकाली आपके स्पिनर ने।
नीदरलैंड बांग्लादेश, छोटी टीमों का मैच होता है तो पूरी विकेटें गिर जाती है। 20 विकेटें गिरी थी जिसमें से 13 विकेटें निकाली थी आपके पेसर ने और 5 विकेट निकाली थी आपके स्पिनर ने। तो आप देख लो गाइस यहाँ पर किस तरह का मैच खेला जा रहा है। यहाँ पर आगे बात करेंगे दोनों टीम की प्लेइंग 11। सबसे पहले बात करने वाले इंग्लैंड के लिए। इंग्लैंड के लिए ये जर्नी मतलब एक नाइटमेयर टाइप से आप कह सकते हो कि वो बिल्कुल भी नहीं याद करना चाहेगी अपने cricket के हिस्ट्री में। लास्ट ईयर की चैंपियन रही, इस साल 7वें रैंक पे अभी तक सिर्फ 2 मैच जीती है। और अब ये मैच इंग्लैंड के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर इंग्लैंड इस मैच को जीतती है तो वो 2025 के चैंपियन ट्रॉफी के लिए वहां पर क्वालिफाई करेगी। तो देखते हैं क्या होगा। यहाँ ओपन करने आएंगे बेस्टों का साथ देते हुए दिखेंगे मलान, बैक टू बैक नजर आएंगे Root, Stokes, Buttler, Moeen Ali, David Willey, Chris Woakes, Adil Rashid जो कि अभी तक अपनी इंग्लैंड की तरफ से सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर है, जी एटकिंसन और मार्क वुड। लेकिन एक बात आपको बताती हूँ, pakistan के खिलाड़ी स्पिनर्स पे बहुत नहीं फंसने वाले, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर क्रिस वोक्स और डेविड विली ने भी काफी सारे विकेटें निकाली अपनी टीम के लिए। बैक लास्ट मैच में बेन स्टोक्स ने जिस तरह से सेंचुरी लगाई थी, इवन मलान की बात करें 350 से ऊपर रन मार चुके हैं इस वर्ल्ड कप में, तो ये कुछ प्लेयर इस मैच में भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। लेकिन बटलर की बैक टू बैक खराब परफॉर्मेंस, खराब प्रदर्शन बहुत ही निराशाजनक रही है इस पूरे वर्ल्ड कप में। तो गाइस बात करेंगे यहाँ पर इन सारे खिलाड़ियों के आखिरी 5 मुकाबले के स्टार्स की, क्योंकि किस बिहाफ पे आपको किसके साथ स्मॉल लीग में सेफ टीम बनानी है और किस पे इस मैच में आपको ग्रैंड लीग में रिस्क लेना है। तो यहाँ पर सबसे पहले बेस्टों की बात कर लेते हैं। 2 10 3 4 पूरा बैक टू बैक आप देखो तो पूरा फ्लॉप शो चल रहा है इनका। यहाँ पर pakistan के खिलाफ 7 मैच में 380 रन, 54 का एवरेज है, वेन्यू पे भी एवरेज स्टेट से। यहाँ पर मलान की बात करेंगे, मलान लास्ट मैच में अच्छे परफॉर्मेंस आई थी pakistan के अगेंस्ट, लेकिन आप देखो स्टैट्स अच्छे नहीं है। रूट की बात करें यहाँ पर Root back to back flop, 15 match में pakistan के खिलाफ 775 रन मार चुके हैं। आगे बात करेंगे यहाँ पर बटलर की, मोइन अली की बात करेंगे 56 रन, 11 रन, 15 पन, यहाँ पर लास्ट मैच में 3 विकेट मिली थी pakistan के खिलाफ, 14 मैच में 13 विकेट, 155 रन, वेन्यू पे कुछ भी खास नहीं है। बटलर की पूरा बटलर का जोश तो पूरे इस वर्ल्ड कप में वो जोश नजर नहीं आया है। pakistan के खिलाफ 12 मैच में 522 रन, 65 की एवरेज, वेन्यू पे फ्लॉप। स्टोक्स की बात करेंगे, स्टोक्स आप देखो हर एक बड़ी पारी के बाद एक ड्रॉप है, तो ये एक बड़ी पारी है। यहाँ पर देखो 10-20 रन से ज्यादा मुझे स्टोक्स का चांस बहुत कम लग रहा है। आप ग्रैंड लीग में रिस्क लेना, स्मॉल लीग में स्टोक्स के साथ मत जाना। यहाँ पर मेरा ये एक ओपिनियन है। pakistan के खिलाफ 11 मैच में 421, वेन्यू पे हालांकि स्टैट्स अच्छे हैं, एक मैच में 57 रन मार चुके हैं। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर विली की बात करेंगे जो कि पावर प्ले में काफी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं अपनी गेंदबाजी से, 2 विकेट, 0 विकेट, 2 विकेट, 3 विकेट, 2 विकेट। आप देखो लास्ट 3 मैच में टोटल 7 विकेटें निकाल चुके हैं pakistan के अगेंस्ट, 9 मैच में 10 विकेटें निकाल चुके हैं। वोक्स 2 विकेट 0 0, लास्ट 2 मैच में 3 विकेटें pakistan के अगेंस्ट स्टैट्स बहुत अच्छा है, 13 मैच में 30 विकेटें निकाली है, वेन्यू पे भी एक मैच में 2 विकेट। अटकिंसन की बात करेंगे तो गाइस इस मैच में जी अटकिंसन बहुत खास रहेंगे, लेकिन अगर यहाँ पर इंग्लैंड पहले गेंदबाजी करने आती है तो उस कंडीशन में सेकंड बॉलिंग में अटकिंसन को आप ड्रॉप कर देना। आदिल रशीद तीन wicket, दो wicket, zero wicket, last दो मैच में पांच विकेट निकाल चुके हैं। इस मैच में फ्लॉप होने के चांस बहुत ज्यादा लग रहा है मुझे। मार्क वुड की बात करेंगे, एक आध विकेट निकालो। ये सारे बॉलर्स की भी अगर हम बात करें तो इंग्लैंड के बॉलर्स भी जो आपके मेन मेन की बॉलर है पूरे वर्ल्ड कप में उनकी भी परफॉर्मेंस नहीं आई। चाहे आप मार्क वुड की भी परफॉर्मेंस देख लो, जो मार्क वुड चार चार पांच पांच विकेट निकालते थे वो तो कहीं खोए से नजर आए हैं। एक्स्ट्रा प्लेयर के स्टैट्स आप देख सकते हो। बॉलिंग ऑर्डर की बात करूं तो पावर प्ले में Mark Wood, Chris Woakes, Atkinson, Willey ball डालेंगे। मिडिल ओवर में Mark Wood, Atkinson, Moeen Ali, Joe Root, Adil Rashid की बॉल आएगी। डेथ में Mark Wood, Atkinson, Chris Woakes and David Willey, जहां पर डेविड विली इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके पावर प्ले में। इसके अलावा इस मैच में अगर मैं बताऊं तो इस मैच में और आपके पास क्रिस वोक्स बहुत इंपॉर्टेंट, यही दोनों खिलाड़ी इस मैच में भी आपके इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। बाकी जैसा मैंने आपको बताया पहले बॉलिंग में आप वहां पर अटकिंसन के साथ भी जा सकते हो। बात करेंगे हमारे पड़ोसी मुल्क की, pakistan की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है। pakistan के खेमे की तरफ से ये मैच उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस मैच को में उनकी इज्जत भी जुड़ी है, साथ ही साथ सेमी के रास्ते भी जुड़े। तो यहाँ पर देखो गाइस, ओपन करने आएंगे अब्दुल्ला शफीक, उनका साथ देते हुए दिखेंगे फखर जमान। दोनों ही प्लेयर अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे हैं, लेकिन फखर जमान जब से आए तब से pakistan की अगर बल्लेबाजी की बात करें तो थोड़ी मजबूती नजर आई है। बाबर आजम चार हाफ सेंचुरी लगा चुके हैं, लास्ट मैच में भी अच्छा परफॉर्म किया था। रिजवान pakistan की तरफ से अभी तक सबसे ज्यादा रन बनाया। सौद शकील की अगर हम बात करें तो परफॉर्मेंस कंसिस्टेंसी नहीं है, इफ्तिखार की भी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस नहीं है, ए सलमान भी वर्ल्ड कप में पूरे फ्लॉप रहे हैं। यू मीर की बात करें, यहाँ इंपॉर्टेंट रहेंगे शाहीन शाह अफरीदी, जिन्होंने अभी तक सत्रह विकेट निकाली और अपने pakistan की तरफ से सबसे ज्यादा सफल गेंदबाज वसीम जूनियर एंड हरीश राव। तो गाइज ये आपकी प्लेइंग इलेवन ये रहने वाली है। वहां मैंने बाय मिस्टेक हसन अली बोल दिया था, तो प्लेइंग इलेवन यही रहने वाली है इस मैच में। हो सकता है काका चेंजेस होगा तो वो अपडेट मैं आपको Telegram पे दूंगी, उसके लिए परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है। तो आगे बात करेंगे इन सारे खिलाड़ियों के स्टैट्स की। अगर हम बात करें अब्दुल्ला शफीक की रिसेंट परफॉर्मेंस आप देखो, बड़ी बड़ी पारी आ रही थी, लेकिन आखिरी दो मैच में से ए तीन में से एक मैच में बड़ी पारी आई है। इंग्लैंड के अगेंस्ट फ्लॉप रहे हैं, वेन्यू पे अच्छा परफॉर्मेंस है। फखर जमान की बात करें, फखर जमान जब से दो मैच से आए दोनों ही मैच में अच्छी बड़ी पारी आई है। इंग्लैंड के अगेंस्ट स्टैट्स भी अच्छा है, सोलह मैच में आठ सौ तैंतीस का, यहाँ पर उनसठ की एवरेज है, वेन्यू पे भी स्टैट्स अच्छा है। फखर जमान इस मैच में बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे और ग्रैंड लीग पिक भी रहेंगे, या तो बहुत लंबा चलेंगे या तो फ्लॉप जाएंगे, एक चीज याद रखना। बाबर आजम की बात करेंगे जो आपको एवरेज स्कोर हर मैच में देके जाएंगे, लास्ट मैच में भी अच्छा खेला था, इंग्लैंड के अगेंस्ट भी स्टैट्स अच्छे हैं। यहाँ पर वेन्यू पे स्टैट्स अच्छा नहीं, लेकिन इंग्लैंड के अगेंस्ट उन्नीस मैच में आठ सौ चालीस रन बना चुके हैं। रिजवान छियालीस आठ इकतीस छब्बीस। और बात करें अगर इंग्लैंड के अगेंस्ट नौ मैच में तीन सौ उनसठ रन, साठ की एवरेज है। सऊद शकील के साथ मैं नहीं जाने वाली हूँ। इफ्तिखार को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग पिक बिल्कुल भी नहीं रहेंगे यहाँ पर, क्योंकि इंग्लैंड के अगेंस्ट दो मैच में एक सौ बाईस रन मारा है। आगे बात करें ए सलमान के साथ हम नहीं जाएंगे, यू मीर को आप ट्राई कर सकते हो यहाँ पर ग्रैंड लीग पिक के लिए। शाहीन शाह अफरीदी की बात करें, टीम स्मॉल लीग हो ग्रैंड लीग हो, हर जगह ट्राई करना है। लास्ट मैच में हालांकि विकेट नहीं मिली थी, यहाँ पर देखो एटलीस्ट दो विकेट शाहीन शाह अफरीदी को मिलेगी। इंग्लैंड के अगेंस्ट छह मैच में सात विकेट, वेन्यू पे एक मैच खेला है, तीन विकेट निकाला है। आगे बात करें यहाँ पर गाइस वसीम जूनियर की, तो एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट। आखिरी तीन मैच में अगर आप देखो टोटल आठ विकेट निकाल चुके हैं। वेन्यू पे एक मैच खेला है, तीन विकेट निकाला है। हरीश राव तीन विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट। इंग्लैंड के अगेंस्ट अगर बात करें तीन मैच में छह विकेट, वेन्यू पे एक मैच खेला है और दो विकेट निकाला है। तो बाकी आप एक्स्ट्रा प्लेयर के स्टैट्स आप देख सकते हो। बॉलिंग ऑर्डर की बात करें pakistan की, तो पावर प्ले में शाहीन शाह अफरीदी, वसीम जूनियर, हरीश राव बॉल डालेंगे। और अगर यहाँ पर pakistan पहले गेंदबाजी आती है तो तीनों के तीनों बॉलर में से किसी को भी ड्रॉप करने की गलती नहीं करनी है। यहाँ सेकेंड इनिंग में अगर गेंदबाजी आती है तो फिर आप शाहीन और हरीश के साथ जा सकते हो। इसके अलावा मिडिल ओवर में ए Salman, you Mir, Wasim junior, Iftikhar, Haris Rauf, death में Shaheen Shah Afridi, Wasim junior and Haris Rauf गेंदबाजी करेंगे। तो गाइस ये बात हुई है प्लेयर परफॉर्मेंस की। एज अ टीम परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो दोनों टीमों ने 91 टाइम एक दूसरे का आमना सामना किया है और ज्यादातर मैचेस जीते हैं आपके इंग्लैंड ने। लास्ट मैच खेला गया था वो भी इंग्लैंड ने जीता था चेस करते हुए। वहां पर अगर हम बात करें बाबर आजम ने 158 रन मारा था, रिजवान ने 74 मारा था, हरीश राव को चार विकेट मिली थी, सदाब खान दो विकेट, हसन अली एक विकेट। सामने वाली टीम से यहाँ पर कोई भी खिलाड़ी ऐसा कुछ खास मुझे लग नहीं रहा है। हालांकि बेन स्टोक्स की परफॉर्मेंस एवरेज है दोनों ही टाइम पे। सऊद शकील ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था। यहाँ पर हरीश राव, हरीश राव इस ये पूरे सिनारियो में हरीश राव मेरे की प्लेयर यहाँ से निकल के आए हैं इस मैच के लिए, ठीक है गाइस। बाकी इतनी सारी बातें हुई है तो क्या लगता है कौन सी टीम जीतने वाली है? तो गाइस अगर मैं आपको सच बताऊं, थोड़ा सा मुझे, मैंने थोड़ा सा फेवर किया इंग्लैंड को, बट अगर आप मेरी, अगर मेरे दिल की बात पूछोगे ना तो मुझे लग रहा है कि pakistan इस मैच में कुछ अच्छा कर सकती है। वो सेमी में जाए ना जाए वो एक अलग जोन है, लेकिन इस मैच में जीत भी सकती है। तो यहाँ पर थोड़ा डिप्लोमेटिक हो गई हूँ मैं। अगर बात करें दोनों टीमों के रीसेंट परफॉर्मेंस की, pakistan पांच में से दो मैच बैक टू बैक जीती है, इंग्लैंड पांच में से एक मैच जीती है, तो पलड़ा भी pakistan का ही भारी है, लेकिन मुझे लग रहा है इंग्लैंड इस मैच को जीतेगी। बाकी गाइस देखो इस मैच में अगर मैं आपकी बात कहूँ कि इतनी चीजें आपसे बताई दी है तो आप यहाँ पर Sportsbaazi पे जाके काफी सारे पैसे बना सकते हो, क्योंकि आपको लाइव मैच में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे कि क्या Pakistan will win the ODI match against England. अगर आपको लगता है pakistan ये जीतेगी, क्या प्रोबेबिलिटी रहने वाली है, तो आपको ट्रू और फॉल्स करके आप बहुत पैसे अर्न कर सकते हो। लेकिन उसके लिए आपके फोन में Sportsbaazi होना चाहिए, जिस तरह की मेरे फोन में है। तो फटाफट जाओ डाउनलोड करो, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इस मैच की बेस्ट फैंटेसी टीम रहने वाली है, जिसमें हमने विकेट कीपर में चूज किया है बेस्टो रिजवान, बैटिंग सेक्शन में स्टोक्स, आजम, मलान, फखर जमान, ऑलराउंडर में वोक्स, मोइन अली, बॉलर में Adil Rashid, David Willey and Shaheen Afridi. यहाँ पर मोइन अली के प्लेस पे आप हरीश रऊफ को ले सकते हो, ये मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है। कैप्टेंसी के लिए डेविड मलान, वीसी के लिए बाबर आजम सबसे सेफ ऑप्शन होंगे। अदर ऑप्शन में अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं वोक्स या विली के साथ भी जा सकती हूँ। स्क्रीनशॉट लो, सेम टीम के साथ जाओगे 60 से 70 परसेंट तक के कॉन्टेस्ट जीतने से कोई नहीं रोकने वाला है गाइस। बाकी ये बात तो ये स्मॉल लीग की, ग्रैंड लीग विनिंग करने के लिए हमारे फिक्स प्लेयर इस मैच के रहने वाले हैं। हमारे छह फिक्स प्लेयर होंगे, रूट, आजम, मलान, शाहीन शाह अफरीदी, आदिल रशीद एंड हरीश राव। ये मेरे सिक्स एंड फिक्स प्लेयर होंगे इस मैच के लिए, जिनको आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करना है। और मैं आपको बता सकती हूँ कि इन छह में से पांच खिलाड़ी इस मैच का ट्रम्प प्लेयर, और ऑलमोस्ट आप देखना कि ये छह के छह आपको dreamteam में भी दिख जाएंगे। तो सीवीसी भी इनमें से ही ट्राई करना है, ज्यादा एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है गाइस। बाकी आप सबको पता है पांच प्लेयर आपको रिस्क उठाने ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग की टीम में सेफ प्लेयर उठाने। मेरी फाइनल टीम आएगी मेरे Telegram channel Fantasy CricBall पे, तो जिसने जिसने अभी नहीं ज्वाइन किया अभी भी मौका है, जल्दी से जाओ ज्वाइन कर लो। मेरा टेलीग्राम चैनल लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कॉमेंट बॉक्स में पिन है। तो किस चीज का वेट कर रहे हो यार, जल्दी जाओ और ज्वाइन करो टेलीग्राम पे, मेरे परिवार का हिस्सा बनो आप लोग। वेलकम है आपका Fantasy CricBall में गाइज। और यहाँ पर अगर हम बात करें इस मैच की, आपसे गिव अवे क्वेश्चन ये रहने वाला है कि प्लेयर ऑफ द मैच कौन बनने वाला है, और सेकंड क्वेश्चन होने वाला है कि मोस्ट विकेट टेकर वाला। और मेरे दिमाग में पहला नाम यहाँ पर वोक्स या हरीश रऊफ का आता है। दोनों क्वेश्चन का आंसर करने के साथ साथ आपको हैशटैग जरूर लगाना है India England versus Pakistan. India India ही निकलता रहता है हर समय। तो ये बात है गाइज, आज के लिए बस इतना ही। हम जल्द मिलेंगे नेक्स्ट मैच के पूरी प्रेडिक्शन के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर करना नहीं भूलना है, लेकिन सबसे पहले करना है चैनल को सब्सक्राइब और अच्छे अच्छे कमेंट करके बताना है वीडियो कैसे लगी। इसके साथ ही साथ आप इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो।